अगर आप हमसे जुड़े हैं आपको प्लेलिस्क मिलेगी जहां पर पिछली दो वीडियो जो कि science और EBS बहुत important role play करते हैं KBS के exam में उनको आप देख सकते हो कि आपको क्या पढ़ना कहा से पढ़ना किस तरह से करना है बहुत प्रॉपर तरीके से आपको वहाँ पिकर ठीक है तो आज हम इसको देखने वाले हैं जो कि आपके screen पर दिख रहाया है computer की तयारी को कैसे कर से बहुत simple सी बात है कि computer का कोई syllabus आपके KBS में mention नहीं है कोई भी particular syllabus बैंसन नहीं है so you cannot decided कि हमें क्या पढ़ना कैसे पढ़ना बट चुकि हम एक teaching field का exam दे रहे हैं और हम एक proper तरीके से basic concepts को पढ़ने बात है ठीक है तो उन basic concepts में सबसे important बात होती है कि sir क्या पढ़ना है उससे भी ज्यादा important बात होती है sir कहां से पढ़ना है और उससे भी ज्यादा important बात होती है कि sir कैसे पढ़ना है क्या resources है किस book से पढ़ना है किस चीजों कैसे हमने अपने question answer को हम cover कर पाएंगे इन सब चीजों के जानकारी को आज हम इस वीडियो में देखें तो चलिए start करते है number first thing सबसे बड़ी समस्य यह आती है बच्चों के सामने कि sir जिस बच्चे के पास computer या laptop नहीं है वो कैसे अपनी तयारी को करें ठीक है तो इस चीज को हम कैसे handle कर सकते हैं एक बहुत simple सा तरीका है कि आपको जब भी कोई भी चीज पढ़ रहे हो तो पहले उसकी notes बनाओ और Google पर वो चीज सर्च करते हो क्योंकि हमारे दिमाग में guys images set होती है images मैं इन बच्चों को लिए बता रहा हूँ जो computer या laptop उनके घरों में नहीं वैसे maximum लोगों के घरों में computer और laptop है अगर उनके घरों में नहीं है तो वो एक simple सा काम कर सकते हैं कि जो भी पढ़ें उसको Google पर सर्च करें और उसकी image देखें जिससे क्या होगा कि उनके दिमाग में यह चीज सेट हो जाती है ठीक है और जब आप Google पर सर्च करोगे तो वहा आप notes बना लिए Google पर images देख लिए तीसरा जो सबसे important आपको करना है वो exam time के एक महीने पहले किसी भी cyber cafe से contact कीजिए उस cyber cafe पर जाईए और जो भी आपने image देखी जो भी आपने notes बनाया उसको practical way में उस एक महीने में daily एक घंटे आप वहाँ पर देखें आना और एक घंटे गलत नहीं होगा वो 10 के 10 question आपके आजाएं ठीक है तो gk and current affair से ज़्यादा important computer का roll होगा क्योंकि computer एक fix 10 question देगा लेकिन gk और current affair में आपको 5 number gk और 5 number current affair वो भी हमें पता नहीं है कि हमें कहां से कहां तक पढ़ तो gk और current affair पे focus करने से ज़्यादा अच्छा है कि हम computer पर फ जो है वो है कि हमें क्या पढ़े हमें क्या पढ़ना है ठीक है इसके बारे में भी हम देखेंगे हम आपको इसके syllabus को भी बताएंगे हम कैसे पढ़ें इसके बारे में भी हम देखने वाले हैं and ant में हम इसे कहां से पढ़ें इसके बारे में भी हम देखने बारे ठीक है तो द आपको यह कहा जाए कि यही computer का syllabus है, तो यह बिल्कुल सरासर गलत होगा, कहीं भी इसकी site पर computer का syllabus mention नहीं है, बट जो basic syllabus होता है computer का, जो की अलग-अलग exams में आते हैं, इन में जो questions पूछे जाते हैं, या आपके KBS में जो previous year के questions पूछे गया हैं, वो इन ही syllabus के पूछे गया है जिसमें से number first introduction to computer, जिसे हिंदी में computer का परिशे कहते हैं, इसमें आप generations के बारे में जानेंगे, introduction to GUI based operating system, मतलब कि DOS क्या होता है, Microsoft क्या होता है, जो operating systems होते हैं, उनके बारे में आप जानेंगे, number third element and word processing, तो देखें तीन चीज़ें तो आपको बहुत important पढ़नी हैं, MS office में तीन चीज़ें बहुत important पढ़नी हैं, वो क्या पढ़नी हैं वो मैं आपको दिखा देता हूँ, इस समस्या का समधान तो आपने बता दिया, MS office में तीन चीज़ें आपको ज्यादा पढ़नी है, number first word पढ़ना है, number second ppt पढ़नी है, जैसे powerpoint presentation बोलते हैं, and number third हमें Excel के बारे म file कैसे बनती है, file कहां save होती है, उसको edit कैसे करते हैं, कैसे हम नाम को ला सकते हैं, क्योंकि जब आप KV में select हो जाओगे, तो वहाँ पे computer को आपको use करना हो, ठीक है, क्यों ppt बनानी पढ़ेगी, बच्चों को presentation दिखाने के लिए, बच्चों को इसामने present करने के लिए, तो maximum question आपके MS Word और MS PowerPoint से पूछा जाता है, तो इन दोनों को आप बहुत important तरीके से पहिएगा, जैसे मैं अभी image आपको दिखा रहा हूँ, ठीक, इसी तरह से वो बच्चे जिनके पास computer या laptop नहीं है, वो इसी तरह से image देख करके सीख सकते, ठीक है, और सीखने के बाद, इन images क वो बाद में, जब वो cyber cafe पर जाएं कभी, तो वहाँ पर जा करके इन images को सीख सकते हैं, देख करके, नेक्स्ट हम बात करते हैं, कि हमें internet का यूज भी पता होना से, सबसे important है, क्योंकि internet से भी आपके questions आते हैं, okay, सवाल आता है कि सर, ये सब चीजें, जैसे MS Word, MS Office, MS PowerPoint, MS DOS, operating systems कितनी होते हैं, जैसे XP हो गया, Windows 7, 10, क्या-क्या, कब-कब ये बने थे, ये बहुत important रखता है, बहुत important role play करता है, computer की generation क्या है, किस generation में क्या use हुआ था, जो कि आप screen पर देख रहे होगे, किस generation में क्या use हुआ था, ये सब चीजें भी हमें जानना बहुत जरूब है, त बहुत important role play करेगा, उके, तो इन सब चीजों को हम एट book से पढ़ सकते हैं, वो book कौन सी है, तो वो simple सी book है, वो book कौन सी है, मैं आपको बता देता हूँ, वो book है आपकी triple C, जैसे हम course on computer concept के नाम से जानते हैं, ये दोनों language ये में available है, एक Hindi और एक English, तो आप चाहो किसे flip card से ले सकते हो, ऐसा कोई paid promotion नहीं है मेरा, flip card का या फिर Amazon का, बचों की help करने का बस उदेश है, तो उदेश से मैं आपको बता रहा हूँ, आप चाहो तो flip card से ले सकते हो, आप चाहो तो Amazon से ले सकते हो, जहां से भी आपका मन करें, इसे ले लीजिए, अब यही मैं क्यों recommend कर र तो government चीजे हैं, और इसके previous year में बहुत तारे questions भी हुए, तो previous year questions अगर आप इनके कर लेते हो, और इसके book को अच्छे से पढ़के notes तयार कर लेते हो, तो आपको computer क्या 10 questions कोई छांट नहीं सकता, कोई हटा नहीं सकता, और यह बहुत बढ़ा role play करेगा, क्योंकि एक एक number matter क बता है, जब exam सिर्पे होता है, ठीक है, तो जल्दी से पटा पट से इसको आप ले सकते हो, book को, चाहिए जो book ले लो, अगर आपको अच्छा लगे ये book, तो यही ले सकते हो, वरना आपके market में भी अगल बगल book available होगी, तो उसको ले सकते हो, ठीक है, so thank you so much guys, thank you so much, आप देखें, और चीजों को समझें, और आपके जो भी comments होंगे, जो भी questions होंगे, जो भी query होगी, वो एक बार आप मुझे mention कर दीजेगा comment box में, मैं उसका reply वही पर देखेंगे, ठीक है, अगर मुझसे कुछ छूड़ गया हो, तो हम वही पर उसको cover कर लेंगे, so thank you so much, all the best, प साम को 9 बजे की class में, रात को 9 बजे की class में, math के section के साथ, all the best.